Friends, welcome to our online channel, myself Sahil. Today we are discussing Kohlrausch law. Last time तक हमने Electrical Conductance तक पढ़ लिया था। Electrical Conductance में हमने उसके आगे सब type, molar conductance, equivalent conductance वो सब डिस्कस कर लिया था। उसके बाद हमने वेरिएशन के ग्राफ बनाए थे और देखो हमने वहां पे एक पॉइंट पढ़ लिया था कि वीक इलेक्ट्रोलाइट की आप मोलर कंडक्टेंस और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस डायरेक्टली फाइंड नहीं कर सकते, can not be find directly. Last time जब हमने ग्राफ बनाया था तो ग्राफ के अंदर हमने ये पॉइंट डिस्कस किया था कि भाई वीक इलेक्ट्रोलाइट की आप मोलर कंडक्टेंस और इक्विवेलेंट कंडक्टेंस को डायरेक्टली फाइंड नहीं कर सकते। हमने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए, फॉर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हमने डिबाई हक्कल ओनसागर इक्वेशन ड्रॉ कर थी, cap M is equal to cap naught M minus A plus B pi naught M या cap naught M under root of C. Strong electrolyte के लिए तो हमने इक्वेशन बना दी थी और हमने ये पढ़ा था कि ये इक्वेशन वीक इलेक्ट्रोलाइट के ऊपर अप्लाई नहीं हो सकती। तो देखो इसके बाद जो हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है कोलार्च लॉ, जो हमें हेल्प करेगा वीक इलेक्ट्रोलाइट की मोलर कंडक्टिविटी और इलेक-, अ, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी को फाइंड करने में। तो अपने पास नेक्स्ट टॉपिक है Kohlrausch law of independent migration. Kohlrausch law of independent migration. देखो ये क्या कहता है हमें, at infinite dilution, at infinite dilution, infinite dilution का मतलब क्या है कि जब कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन किसको अप्रोच कर रही है, जीरो को। इनफाइनाइट डाइल्यूशन का मतलब ये है, ये हमने ग्राफ में भी पढ़ा था। तो इनफाइनाइट डाइल्यूशन के ऊपर क्या होता है, no ion ion interaction. Infinite dilution के ऊपर क्या होगा कि ना तो कोई आयन आयन अट्रैक्शन होगी and no hindrance to movement of and no hindrance to movement of ion. तो डेफिनेशन जो है कोलार्स लॉ की वो ये है, at infinite dilution, at infinite dilution molar conductivity, molar conductivity of any salt is sum of molar conductivity, molar conductivity of cation and anion. भाई इनफाइनाइट डाइल्यूशन के ऊपर जो मोलर कंडक्टिविटी है किसी भी सॉल्ट की वो सम होगी किसके, molar conductivity of cation plus molar conductivity of anion. अब अगर आप इस डेफिनेशन को थोड़ा, थोड़ा एडवांस करके लिखें तो आप ये कह सकते हो limiting molar conductivity, limiting molar conductivity. देखो ये हमने पॉइंट पहले भी पढ़ा था कि एट इनफाइनाइट डाइल्यूशन, जब डाइल्यूशन जो है वो इनफाइनाइट हो रही है तो उस टाइम पे मोलर कंडक्टिविटी को हम क्या कहते हैं, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। वहां पे हमने ये पॉइंट पढ़ा भी था कि limit concentration approaching to zero cap M is equal to cap naught M, कि भाई जब कंसंट्रेशन जीरो को अप्रोच कर रही होगी तो मोलर कंडक्टिविटी को आप क्या कहते हैं, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। तो at infinite dilution limiting molar conductivity of any salt is sum of limiting molar conductivity, limiting molar conductivity of cation and anion. तो अगर मैं आपको ये चीज एक एग्जांपल से समझाऊं तो मान लो कि भाई हमारे पास NaCl salt है, तो अगर आप इसका ये लिखते हो पाई नॉट एम, जो नोट है ये किसको रिप्रेजेंट करता है, लिमिटिंग वैल्यू को, लिमिटिंग वैल्यू। अब ये किसके इक्वल होगा, लैम्डा। अब देखो जब हम आयन की कंडक्टिविटी लिख रहे हैं तो उसको रिप्रेजेंट करते हैं लैम्डा से। Lambda is used to indicate conductivity of any ion. किसी भी आयन की कंडक्टिविटी को इंडिकेट करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, लैम्डा। किसी सॉल्ट की कंडक्टिविटी को रिप्रेजेंट करने के लिए हम क्या यूज करेंगे, पाई या कैप। अब इस टाइम पे अगर मैंने ये सॉल्ट NaCl लिया हुआ है तो जब ये टूटेगा तो ये टूट के क्या बना रहा होगा, एक तो Na पॉजिटिव बना रहा होगा और एक क्या बना रहा होगा, Cl नेगेटिव। तो जिस पे पॉजिटिव चार्ज है ये कैटायन है, जिस पे नेगेटिव चार्ज है ये एनायन है। तो अब जो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी है सॉल्ट की वो किसके इक्वल होती है, limiting molar conductivity of cation plus limiting molar conductivity of anion. तो lambda naught of Na plus plus lambda naught of Cl negative. तो जो कोलार्च लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट माइग्रेशन है वो बेसिकली इस चीज को रिप्रेजेंट करता है कि भाई जो कोई भी सॉल्ट है उसकी कंडक्टिविटी सॉल्ट जो के जो आयन है उनकी कंडक्टिविटी वैल्यू के सम के बराबर होगी। ठीक है भाई, अब हम ना इस सभी वैल्यूज को स्टैंडर्डाइज करते हैं और अब इसके लिए जो आप स्टैंडर्डाइज इक्वेशन बनाते हो, मैं एक जनरल एग्जांपल लेके चलता हूं, उसके बाद आप उससे कोई भी एग्जांपल सोल्व कर सकते हो। देखो मैं एक जनरल सॉल्ट का केस लेके चल रहा हूं, ए एक्स बी वाई। अब देखो जब आप इसको सोल्व करते हो तो आप इसको ऐसे मान लो ए एक्स बी वाई। तो जब हम किसी भी सॉल्ट को तोड़ के उसके आयन बनाते हैं तो हम क्या करते हैं, इस एक्स को इस क्रॉस करते हैं ऐसे, तो एक्स जाएगा बी के ऊपर, वाई जाएगा किसके ऊपर, ए के ऊपर, और ये नंबर जो है ये टूट के आगे आता है। ये आप नाइन टेंथ में भी पढ़ते हो कि जब हम सॉल्ट बनाते हैं तो उसको ऐसे ही तोड़ते हैं। तो अब इसके अंदर क्या होगा, X number of A Y plus, पहले को पहले कैटायन लिखते हैं और फिर एनायन। तो एक्स नंबर ऑफ क्या बनेंगे, ए वाई प्लस बनेंगे, प्लस ये नंबर आगे जाएगा तो क्या होगा, वाई नंबर बनेंगे किसके, बी एक्स नेगेटिव के। ठीक है, तो अगर आपके पास कोई भी सोल्ट आ जाता है तो आपने उसको ऐसे तोड़ना है। अब इसके बाद अगर मैं इसी चीज को आपको एग्जाम्पल से समझाऊं तो मान लो कि अपने पास एल्यूमिनियम सल्फेट है A L two S O four की थ्राइस। ठीक है भाई, तो अब जब इसको तोड़ते हैं आपने एक चीज का ध्यान रखना है कि जो सल्फेट है ये इकट्ठा होता है एस ओ फोर, इस पे टू नेगेटिव चार्ज होता है। वैसे ये सल्फेट एस ओ फोर होता है, नाइट्रेट होता है एन ओ थ्री, ठीक है, sulphate nitrate carbonate C O three, तो अब इस केस के अंदर देखो, यहाँ पे जो हमारे को एग्जाम्पल दिया हुआ है वो सल्फेट का है, तो ये SO4 जो है ये एक रहेगा इकट्ठा। तो जब हम इसको तोड़ते हैं, ठीक है, तो क्रॉस करो, अब देखो इसको क्रॉस करके यहाँ ऊपर लिखो, इसको क्रॉस करके यहाँ लिखो और ये नंबर आगे। तो इसका मतलब है कि जब एक एल्यूमिनियम सल्फेट टूट रहा होगा, देखो ये नंबर आगे जा रहा है, ऐसे ही हमने किया था ना, ये नंबर कहाँ पे आ रहा होगा, आगे। तो यहाँ पे x की वैल्यू क्या है इस टाइम पे, टू है, y की वैल्यू क्या है यहाँ पे, थ्री है। तो जब ये आगे जा रहा है तो क्या बनेगा, टू एल्यूमिनियम प्लस थ्री के बनेंगे, साथ में तीन, अब ये नंबर आगे जाएगा, तीन एसओ फोर टू नेगेटिव बन रहे होंगे। तो अब इसके बाद अगर आपके पास कोई भी सॉल्ट आ जाता है तो आपने उसको तोड़ के ऐसे ही बनाना है। अब इसके बाद जैसे मान लो अपने पास एग्जांपल है A L C L three, ठीक है, अब क्लोरीन जो है वो एक ही रहता है, तो अब कुछ नहीं लिखा हुआ तो एल्यूमिनियम के लिए क्या मानेंगे, देखो A L C L three लिखा हुआ है, नंबर नहीं दिया हुआ तो क्या होगा, एक होगा। अब इसको क्रॉस करोगे यहाँ ऊपर, तीन को क्रॉस करोगे एल्यूमिनियम के ऊपर, ये नंबर आगे, तो जब ये टूट रहा होगा तो क्या बनेगा, एक एल्यूमिनियम बनेगा किसका, प्लस थ्री का, और साथ में तीन, ये तीन आगे जाएगा तो तीन सी एल क्या बनेंगे, माइनस वन। तो जब A L C L three टूटेंगे तो यहाँ पे चार आयन बनेंगे, एक तो एल्यूमिनियम प्लस थ्री होगा और तीन क्लोरीन माइनस वन के होंगे, ठीक है। तो अब इस केस के अंदर अगर मैं आपको ये कहूँ कि pi naught M of limiting molar conductivity of A X B Y हमने लिखनी है, तो देखो ये किसके इक्वल होगी। अब जब ए एक्स बी वाई टूट रहा है तो एक्स नंबर ऑफ क्या बन रहे हैं, ए वाई प्लस, तो क्या होगा एक्स इंटू में ये कैटायन है तो lambda naught of A Y plus, और एनायन के लिए देखो एनायन का नंबर क्या है, वाई इंटू में lambda naught of B X B X minus one. तो ये मोलर कंडक्टिविटी का स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, आप इससे कोई भी इक्वेशन जो है वो मोलर कंडक्टिविटी की ड्रॉ कर सकते हो। अब जैसे अब अगर वही एग्जांपल लेके चल रहे हैं A L C L A L two S O four की थ्राइस, तो देखो जब ये टूट रहा है तो इसमें एल्यूमिनियम के आयन कितने बन रहे हैं, दो बन रहे हैं, तो इसका मतलब है ये किसके इक्वल होगा, two into conductivity of cation aluminium plus three साथ में तीन सल्फेट बन रहे हैं ना, तीन एनायन बन रहे हैं, तो three into S O four two negative. तो limiting molar conductivity of A L two S O four की थ्राइस का जो फॉर्मूला है वो ये बन रहा होगा, ठीक है। तो आप इस स्टैंडर्ड केस को यूज करके किसी की भी लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी की जो वैल्यू है उसको फाइंड कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी की, ठीक है, तो देखो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी कैसे फाइंड करोगे। अगर मान लो कि आपको पाई नॉट इक्विवेलेंट निकालना है किसका, ए एक्स बी वाई का, तो भाई आपको एक चीज का ध्यान रखना है, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी लिखते हुए आपको स्टिचोमेट्री नहीं लिखनी, मतलब X and Y are not used before conductance. Conductance लिखने से पहले आपको एक्स और वाई जो है वो यूज नहीं करने। इसका मतलब क्या है, अब जैसे हमने एग्जाम्पल तो ये लिया है कि ए एक्स बी वाई जब टूटते हैं तो X number of A Y plus बनते हैं और Y number of B X negative बनते हैं, तो ये नंबर नहीं लिखना, ये नंबर नहीं लिखना, ठीक है। लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी जस्ट किसके बराबर होगी, conductivity of cation that is lambda naught of A Y plus plus lambda naught of B X negative. तो आप लिख सकते हो limiting molar, limiting molar conductivity of cation plus limiting equivalent लिख लेना यहाँ पे, सॉरी क्योंकि ये इक्विवेलेंट यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे इक्विवेलेंट लिख लेना, limiting equivalent conductivity of anion, ठीक है। अगर आप सेम यही फॉर्मूला मोलर कंडक्टिविटी के लिए बनाते हो तो वहां पे क्या आएगा, pi naught M of A X B Y is equal to number of cation into limiting molar conductivity of cation. भाई कितने नंबर ऑफ कैटायन है, that is X into limiting molar conductivity of cation plus number of anion into Limiting molar conductivity of anion. ठीक है, तो ये इन दोनों फॉर्मूलों के अंदर डिफरेंस है, इसका आपने ध्यान रखना है न्यूमेरिकल सोल्व करते हुए। ठीक है, अब बात ये आती है कि लास्ट टाइम हमने मोलर कंडक्टिविटी इसमें रिलेशन निकाला था, भाई हमने पाई एम और पाई इक्विवेलेंट के बीच में एक रिलेशनशिप निकाली थी और हमने ये पढ़ा था कि पाई एम जो है वो कुछ इक्वल आ रहा था सम एन इंटू में पाई इक्विवेलेंट के। ठीक है, आप इस टॉपिक के लिए लास्ट वीडियो देख, देख सकते हो, अगर नहीं देखी वीडियो तो पहले वो देख के इसको सोल्व करना कि जो कैप एम है वो किसके इक्वल आएगा, एन इंटू पाई इक्विवेलेंट के। देखो पाई एम जो है वो किसके इक्वल आता था, कापा अपॉन मोलैरिटी के। ठीक है, पाई इक्विवेलेंट हमने वहां पे निकाला था, ये किसके इक्वल था, कापा अपॉन नॉर्मेलिटी के। ठीक है, स्टैंडर्ड केस हमने ये पढ़ा हुआ है कि नॉर्मेलिटी जो है वो किसके इक्वल है, एन फैक्टर सॉल्ट के लिए, और ये क्या होता था, टोटल पॉजिटिव या टोटल नेगेटिव चार्ज इनटू में मोलैरिटी। ये हमने रिलेशन पढ़ा हुआ है, तो इन दोनों को डिवाइड कर दो। ठीक है, इसको मान लो वन, इसको मान लेते हैं टू, तो वन बाई टू कर देते हैं। Pi m by pi equivalent is equal to kappa upon molarity into, इसको अगर बाय कर रहे थे तो कापा अपॉन नॉर्मेलिटी, कापा से कापा कैंसिल हो जाएगा, नॉर्मेलिटी बाय मोलैरिटी। अब देखो नॉर्मेलिटी ये है, बाय मोलैरिटी करते हो तो ये टर्म किसके इक्वल आ रही है, एन फैक्टर के, और यही हमने लिखा है कि पाई एम जो है वो किसके इक्वल है, एन फैक्टर इंटू में पाई इक्विवेलेंट के। ठीक है, तो अब ये पॉइंट आपने ध्यान रखना है न्यूमेरिकल सोल्व करते हुए, जिसका डेरिवेशन हम पहले कर चुके हैं, और ये दो पॉइंट है। ठीक है, ये Kohlrausch law of independent migration है, इसकी हेल्प से अब हम आगे वीक इलेक्ट्रोलाइट की लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू को फाइंड करेंगे। अब इससे पहले ना इसमें एक पॉइंट और है कि अगर हम अगर एक स्टैंडर्ड केस लेके चलते हैं, अगर मैं आपको ये कहूं कि pi naught M of magnesium chloride है, ठीक है, अब देखो ये यहां पे अगर मैं इसको स्टैंडर्डाइज करूं, pi m pi naught M is equal to N factor into में पाई नॉट ऑफ इक्विवेलेंट। ठीक है, अब limiting molar conductivity of magnesium chloride जो है वो किसके इक्वल आनी चाहिए, एन फैक्टर इनटू में pi naught equivalent of M G C L two, यही बढ़ना चाहिए। हमने यहाँ पे सोल्ट इंडिकेट कर दिया साथ में, तो भाई ये हमारे पास हम एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, ठीक है। अब देखो, अब इस केस के लिए मैग्नीशियम क्लोराइड के लिए एन फैक्टर की वैल्यू क्या आ रही होगी? अगर हम इसको सोल्व करते हैं और इसको प्रूव करते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। तो देखो भाई, जो हमारा मैग्नीशियम क्लोराइड है MgCl2 जो है हमारे पास, इसके लिए अगर हम एन फैक्टर निकाल रहे हैं तो एन फैक्टर का मतलब क्या था? टोटल पॉजिटिव या total negative charge in any molecule और सॉल्ट। किसी भी सॉल्ट के अंदर जो टोटल पॉजिटिव या नेगेटिव चार्ज होगा उसको आप क्या कहते हैं? एन फैक्टर। अब जब मैग्नीशियम क्लोराइड को तोड़ रहे हैं तो M G one C L two cross करो, ये यहाँ पे, ये ऊपर और ये नंबर आगे, तो जब ये टूट रहा होगा एक मैग्नीशियम बन रहा होगा प्लस टू का, साथ में दो सी एल क्या बन रहे होंगे माइनस वन के। अब इस केस के अंदर ये कैटायन है, कैटायन एक ही है, तो टोटल पॉजिटिव चार्ज कितना आना चाहिए? दो। तो इसका मतलब है कि MgCl2 के लिए एन फैक्टर की वैल्यू कितनी आ रही होगी? टू आ रही होगी, ठीक है भाई। तो अब अगर मैं इसको सेपरेट करके लिखता हूं तो देखो pi naught M of MgCl2, इसको अगर हम तोड़ते हैं, पाई नॉट एम को अगर मैं लिखूं इसके लिए तो क्या बनेगा? आगे देखो नंबर क्या है वन, तो नंबर ऑफ ऐसे लिख रहे थे ना, pi naught M of MgCl2 किसके बराबर आएगा? Number of cation into lambda naught of Mg plus two, यही कर रहे थे ना, limiting molar conductivity of cation plus number of anion into lambda naught of Cl negative. अब देखो कैटायन कितने हैं, एक है, one into lambda naught of magnesium plus two, साथ में नंबर ऑफ एनायन कितने हैं, two into lambda naught of Cl negative. तो ये किसके बराबर आ जाएगा, pi naught M of M G C L two, ठीक है। अब ये वैल्यू हम मेन इक्वेशन के अंदर रख देते हैं, तो देखो अपनी इक्वेशन क्या थी, हमारे पास क्या बन रहा है कि lambda naught of magnesium plus two plus two into lambda naught of C L negative is equal to Two into pi naught equivalent of M G C L two. अब देखो, अब आप आयन टू आयन डिस्कस करो, ठीक है। अब इस केस के अंदर अगर मैं lambda naught of magnesium plus two देखूं, मैं मोलर कंडक्टिविटी की बात कर रहा हूं, यहां मोलर है ना ये, ठीक है। अब मोलर कंडक्टिविटी ऑफ कैटायन को अगर हम देखें तो ये किसके इक्वल आना चाहिए, how much time of lambda naught of lambda naught equivalent of magnesium plus two. अब देखो जो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी है वो किसके बराबर है, एन फैक्टर इनटू में पाई इक्विवेलेंट के। तो अब अगर हम कैटायन के लिए देखें तो इस कैटायन का एन फैक्टर कितना आ रहा है, इस कैटायन का जो एन फैक्टर है वो कितना है, टू, मतलब टोटल पॉजिटिव चार्ज कितना है, टू है। तो lambda naught magnesium plus two molar conductivity वो क्या होगी, टू टाइम्स होगी किसके, lambda naught equivalent of magnesium plus two, ठीक है। तो ये तो आ गया कैटायन के लिए। अगर अब हम बात करते हैं एनायन के लिए, फॉर एनायन, अब देखो lambda naught C L negative molar conductivity ये किसके इक्वल है, एन फैक्टर इनटू में lambda naught equivalent of C L negative. अब इस केस के लिए इस एक सी एल नेगेटिव पे for one C L negative total negative charge, total negative charge is one. जो टोटल नेगेटिव चार्ज है आपने मैग्नीट्यूड लेना है, साइन नहीं लेके चलना, तो मैग्नीट्यूड में कितना आ रहा है वो वन आ रहा है। तो इसके लिए एन फैक्टर की वैल्यू कितनी आ रही है, वन। इसका मतलब क्या है कि lambda naught molar conductivity of C L negative जो है वो इक्वल होगा लैम्डा नॉट सी एल नेगेटिव किसके, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी के, ठीक है। तो अब ये दोनों वैल्यू को हम यहाँ पे पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो लैम्डा नॉट मोलर कंडक्टिविटी किसके बराबर है, two into lambda naught magnesium plus two और साथ में क्या है, equivalent conductivity plus two into, देखो मोलर कंडक्टिविटी ऑफ एनायन किसके बराबर है, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी के, तो two into lambda naught C L negative और साथ में क्या है, इक्विवेलेंट, और ये किसके इक्वल है, two into pi naught equivalent of M G C L two. यहां से दो कॉमन आ जाएगा, lambda naught magnesium plus two equivalent plus lambda naught C L negative equivalent is equal to Pi naught equivalent of MgCl2, two into, तो टू से टू कैंसिल, तो पाई नॉट, अब देखो यही हमने प्रूव करना था, pi naught equivalent of MgCl2 किसके बराबर आता है, pi naught, sorry lambda naught magnesium plus two equivalent plus lambda naught Cl negative equivalent. ठीक है, तो भाई ये बेसिक कंसेप्ट है, मैं आपको दोबारा से एक बार रिपीट कर देता हूं हमने किया क्या है। मैं प्रूव करके बता रहा हूं आपको कि कैसे इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी के अंदर जो हमारी नंबर है, स्टोइचियोमेट्रिक नंबर है, वो नहीं आते। यहां से हमने शुरू किया, मैंने मैग्नीशियम क्लोराइड का एग्जांपल ले लिया। तो देखो limiting molar conductivity of magnesium chloride किसके बराबर होना चाहिए, N factor into equivalent conductivity of MgCl2, जो हमें पहले से पता है। अब इसके बाद मोलर कंडक्टिविटी को लिखने का स्टैंडर्ड फॉर्मूला भी हमने बनाया था, तो हमने ये बना के और वैल्यूज को पुट कर दिया। तो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी का जो हमारे पास ओपन करके फॉर्मूला आ रहा है वो ये था, ये हमने यहाँ पे रख दिया। ये किसके इक्वल है, टू इंटू में pi naught equivalent of MgCl2। ठीक है, अब इसके बाद अगर हम इसको देखते हैं कंसेप्ट को, तो देखो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी जो है वो किसके बराबर है, लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी जो है वो बराबर होती है एन फैक्टर इनटू में इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी के। ठीक है, तो अब limiting molar conductivity of cation is equal to N factor into में इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी ऑफ कैटायन। तो लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी में एन फैक्टर देखो, एन फैक्टर क्या है, चार्ज, यहाँ पे चार्ज कितना है, प्लस टू। एक मैग्नीशियम है ना, तो मैग्नीशियम प्लस टू के ऊपर चार्ज कितना है, टू, तो टू इंटू दैट. ठीक है, अब आ जाओ सी एल नेगेटिव के लिए, तो सी एल नेगेटिव पे चार्ज कितना है, वन, तो limiting molar conductivity of Cl negative is equal to N factor of N factor into equivalent conductivity of Cl negative. अब एन फैक्टर कितना होएगा, वन, क्योंकि Cl के ऊपर चार्ज कितना आता है, वन। मैंने आपको पहले बताया था साइन नहीं लेके चलना, सिर्फ मैग्नीट्यूड लेके चलना है। आपने ये दोनों वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी और ये आपके पास आंसर आ गया। ठीक है, ये स्टैंडर्ड केस है भाई। इसके बाद आप इसके लिए कोई भी एग्जाम्पल ट्राई कर सकते हो। ठीक है, बुक के अंदर सीधे डेरिवेशन बना रखे हैं, तो आप यहां से उसको क्लियर कर सकते हो कि वो बनेगा कैसे। ठीक है।